नमस्कार दोस्तों मैं सुनीर शर्मा आपका रक्षम टेक में बहुत-बहुत सुवागत करता हूँ फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे what is very focal cctv camera फ्रेंड्स very focal cctv camera वो होता है जिसमें हम very focal cctv lens का use करते हैं फ्रेंट्स वेरीफोकल cc tv camera lens फिक्स्ट cc tv camera lens से अलग होता है फिक्स्ट में आपको choice नहीं मिलती है अज्जेस्ट करने की बट वेरीफोकल में आपको choice मिलती है फ्रेंट्स lens की specification mm में होती है जितने mm बढ़ते जाएंगे आपके उतनी ही कवरे एरिया आपका कम होता जाएगा और कुवाल्टी जो है वीडियो की वो इंकरीज होती चले जाएगी तो आप अपनी चोईस के इसाब से अपनी नीड के इसाब से आप जो है फिक्स CCTV कैमरा परचेज कर सकते हैं बट वेरी फोकल में जो है आपको फॉर एक्जामपल के तोर पर 2.8 mm से 12 mm तक का मैंने वरी फोकल लेंस का कैमरा परचेज कर लिया तो अब मेरे पास चोईस है मैं इसे अज़ेश्ट कर सकता हूं 2.8 mm से लेकर 12 mm तक फ्रेंट्स वेरी फोकल CCTV कैमरा के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं फ्रेंट्स फिक्स्ट CCTV कैमरा के अंदर हमें जहां रखना पड़ता है कि हमारी लोकेशन क्या है एक्जांपल के तोर पे अगर मैं कैस काउंटर पे कैमरा लगा रहा हूं और फिक्स्ट लेंज का मुझे CCTV कैमरा यूज करना है तो फ्रेंट्स मैं वहाँ पर 8 mm का CCTV कैमरा सेलेट करूँगा और अगर मुझे ground में CCTV camera यूज़ करने है तो मैं 2.8 mm का CCTV camera यूज़ करूँगा तो इन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है fixed CCTV camera lens में बट very focal CCTV camera में आपको इन चीजों का ध्यान रखने की ब्याशकता नहीं कि आपकी location क्या है आप बस very focal CCTV camera purchase किजिए और इसका इस्तमाल कीजिए friends अब सबसे बड़ा question put up होता है कि फिर भी fixed lens CCTV camera की demand very focal CCTV camera से ज़्यादा क्यों है friends तो उसकी सबसे बड़ी वज़या है इसका price fixed lens सस्ते होते हैं very focal lens के मुकाबले इसलिए इनकी CCTV camera की demand ज़्यादा होती है fixed lens CCTV camera में आप monitoring बहुत अच्छे से कर सकते हैं बट जब बात zooming की आएगी तो कहीं न कहीं आप जैसे ही zoom करेंगे तो pixel fitness start हो जाएगी बट वेरिफोकल में ऐसा नहीं होगा क्योंकि 12 mm तक zooming quality बहुत ही अच्छी होती है number plate तक निकाल जेती है किसी भी गाड़ी का face identification तो बड़े आप प्यार से कर सकते हैं इसमें friends सर्फ इतना ही नहीं इसके अलावा भी वेरिफोकल CCTV camera के हमें बहुत सारे फाइदे होते हैं जैसे कि मैंने किसी classroom में fixed lens का CCTV camera लगा दिया तो वो CCTV camera 70 से लेके maximum 80% तक जो है आपकी classroom को cover करेगा बाकी का 20% जो है लगबग वो उसे छोड़ देगा वो dead zone में आता है active zone यहाँ पे 70 से 80% होगा और जो dead zone होगा वो लगबग 20% होगा friends यहाँ पे dead zone का मतलब होता है जो coverage हमारी नहीं आ पा रही है तो friends यहाँ पे हमें दूसरे CCTV camera की requirement बन जाती है क्योंकि classroom के सभी बच्चे उस CCTV camera में नहीं आ पाते हैं यानि कि अब हमें ऐसी location पर दो fixed CCTV जो camera है उनकी requirement रहेगी तो ऐसी condition में यह है कि friends आप very focal CCTV camera ही purchase कर लीजिए क्योंकि वो आपको यहाँ पे सर्फ एक ही बहुत होगा कम से कम भी आपको classroom का 95% हिस्सा वो cover कर देगा और भी benefits है friends very focal CCTV camera के for example मैंने किसी ground में fixed CCTV camera लगा दिया तो मैं सर्फ उस ground की monitoring कर पाऊंगा बट zooming नहीं कर पाऊंगा मैं normal CCTV camera की बात कर रहा हूं friends यहाँ पे अब बात करते हैं very focal CCTV camera की example की तोर पर friends मैंने यहाँ पर एक 2.8 mm से ले करके 12 mm का very focal CCTV camera इस्टोल कर दिया तो उस condition में फ्रेंट्स मैं इस CCTV camera को permanently 2.8 mm पे fix रखूंगा और जब भी मुझे जूम करना होगा और जूम करके focus करना होगा तो मेरे पास 12 mm तक का जो है जूमिंग क्वालिटी है और मेरी pixel जो है आपे फटे भी गिनी और मुझे बढ़िया जो है जूमिंग क्वालिटी भी मिल जाएगी साथ में यानि कि एक तो मैंने coverage भी ज़्यादा कर ली है यहाँ पर very focal CCTV camera के थुरू और इसके चैनल रक्षम टैक को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा हमारा वीडियो देखने के लिए friends आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद thanks for watching